नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का internet की नई क्लास में। ये हमारी internet की क्लास नंबर सिक्स है और इस क्लास के अंदर मैं आप सभी लोगों को internet से कोई भी जानकारी कैसे ढूंढा जाता है या फिर कहें कैसे खोजना होता है, इसके बारे में पूरा डिटेल में जानकारी बताने वाला हूँ। इसके अलावा हम लोग सीखेंगे कि अगर आप जो है internet से कोई जानकारी को ढूंढ लेते हो यानी उसे खोज लेते हो तो उसे जो है अपने कंप्यूटर में कैसे सेव करोगे, कैसे उसे अपने कंप्यूटर में लेकर आना है। तो ये वीडियो कहीं ना कहीं आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप कंप्यूटर internet बिल्कुल शुरू से सीख रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप जरूर करिएगा। इसके लिए आपको जो है कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको गूगल ओपन करना है। अगर गूगल पहले से ही ओपन है तो बहुत अच्छी बात है, अगर गूगल नहीं ओपन है तो आपको लिखना है W W dot Google dot com. लिखने के बाद जो है आपको इसे सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद जो है आपके सामने गूगल खुल जाएगा। अब देखिए, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें जो है गूगल में सर्च करना नहीं आता है, यानी कि जो उन्हें इन्फॉर्मेशन चाहिए, जो उन्हें जानकारी चाहिए, वो गूगल से अच्छे तरीके से सर्च करना उन्हें नहीं पता है। तो अगर आप ऐसे हैं कि आपको गूगल से कोई भी जानकारियों को सर्च करने में दिक्कत होती है, आपको सर्च करना नहीं आता है, तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, पूरा अंत तक देखिएगा। इस वीडियो के अंदर जो भी जानकारियां मैं आपको बताऊंगा, यकीन मानिए वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, सबसे पहले आपको गूगल तो मैंने बता दिया है कि ओपन करना है। अब इसके अंदर आपको जो भी चीज़ें सर्च करनी है ना, उसे आपको बस लिखना है। जैसे कि मान लीजिए आपको कंप्यूटर के नोट्स चाहिए और आप जो है internet पर सर्च करके वो नोट्स मंगाना चाहते हो, तो उस कंडीशन में आपको गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पर क्लिक करके सर्च करना है। यहाँ पर आपको लिखना है कंप्यूटर नोट्स। जो भी आपके दिमाग में सवाल है बस उसी को यहाँ पर टाइप कर देना है। जैसे ही आप अपने सवाल को यहाँ पर लिखना शुरू करेंगे तो यहाँ पर देखिए गूगल जो है आपको कुछ सजेस्ट करेगा कीवर्ड। देखिए यहाँ पर आपने लिखा है कंप्यूटर नोट्स, तो गूगल कह रहा है कि कंप्यूटर नोट्स हिंदी में चाहिए या फिर पीडीएफ चाहिए या इन हिंदी या फिर एस एस सी सी जी एल के लिए चाहिए या फिर क्लास दस वाले चाहिए या फिर पीडीएफ डाउनलोड क्लास नाइन के फॉर के वी एस एग्जाम के। तो जो लोग सर्च करते हैं ना वो इस तरीके से जो है आपको सर्च रिलेटेड में दिखाई देता है। आप इनमें से किसी पर भी क्लिक करके जो है उसको सर्च कर सकते हो या फिर सीधा सीधा यहाँ पर पूरा पूरा टाइप कर सकते हो। तो मैंने बस कंप्यूटर नोट्स लिखा है और इसको मैं एंटर की से प्रेस करके इसको सर्च कर देता हूँ। तो देखिए हमारे पास कंप्यूटर नोट्स आ गए हैं, ये सारे के सारे कंप्यूटर नोट्स हैं। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ को नोटिस करोगे कि सारे के सारे इंग्लिश में आए हैं। देख सकते हो सभी कंप्यूटर नोट्स जो हैं, जो भी वेबसाइट खुली है उनमें सारी की सारी जानकारियाँ जो हैं इंग्लिश में है। अब आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जिन्हें हिंदी में जानकारियाँ चाहिए, तो बस आपको कुछ नहीं करना है, कंप्यूटर नोट्स के आगे जो है हिंदी टाइप कर देना है। ठीक है, हिंदी टाइप कर दीजिए, एंटर की को प्रेस करिए, अब हिंदी में सारी जानकारियाँ आ जाएंगी। आप ये देख सकते हो जो भी वेबसाइट हिंदी में जो है जानकारी प्रोवाइड करती है वो सारी की सारी वेबसाइट आपके सामने आ जाएंगी और आप इन पे क्लिक करके इसको ओपन भी कर सकते हो। जैसे कि ये एक वेबसाइट है माई बिग गाइड करके, हम इसे जो है ओपन करके देख लेते हैं कि इस पे जो है कौन-कौन से नोट्स अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से इस वेबसाइट को बनाया गया है और ये जो कंप्यूटर नोट्स है, कंप्यूटर में जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं, जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, सभी के बारे में यहाँ पर नोट्स में बताया गया है। काफ़ी सारी और भी जानकारियाँ इस वेबसाइट पर इस तरीके से दी गई हैं। आप आराम से जो है इन पर क्लिक कर करके इन सभी जानकारियों को इकट्ठा कर सकते हो। इसके अलावा आप नीचे भी देखोगे, थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको पेज वाइज डिटेल भी मिल जाती है। अभी ये पहला पेज यानी गूगल का जो सर्च है ना, उसका पहला पेज खुला हुआ है। जब आप दूसरे पे क्लिक करोगे तो दूसरा खुलेगा, तीसरे पे क्लिक करोगे चौथा, पांचवा, इस तरीके से नेक्स्ट पर क्लिक करोगे बहुत सारे पेज यहाँ पर अवेलेबल हैं। आप ऊपर की साइड में देखोगे केवल चौंतीस सेकंड में ही इतने सारे रिजल्ट आ गए हैं हमारे सामने। कब लगभग ये करोड़ के ऊपर जो है रिजल्ट हमारे सामने आ गए हैं, ठीक है। एक और चीज़ यहाँ पर आपको समझना है कि मान लीजिए अभी तो हमने कंप्यूटर्स के नोट्स मंगाए हैं हिंदी में, लेकिन हमको इनका पीडीएफ चाहिए, तो उस कंडीशन में बस बस थोड़ा सा और आगे एक चीज़ को ऐड कर दीजिए, पीडीएफ टाइप कर दीजिए। पीडीएफ लिखने के बाद फिर इसे जो है सर्च कर दीजिए। तो अब जो वेबसाइट आएंगी उन पे जिन पे पीडीएफ जो है दिया गया होगा वही वेबसाइट जो है खुलेंगी। देखिए काफ़ी सारी पीडीएफ वाली वेबसाइट खुल गई है। आप किसी भी एक वेबसाइट को ओपन करने के बाद यहाँ से जो है कंप्यूटर के नोट्स को आराम से जो है डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। देखिए ये जो वेबसाइट खुली है ये आपको कंप्यूटर के नोट्स जो है प्रोवाइड करती है। ये सारी की सारी जानकारियों के आपके कंप्यूटर के नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। और अगर आपको जो है इनके नोट्स को डाउनलोड करना है तो आप इस पर क्लिक करिए और ये थोड़ा सा लोड लेगा। थोड़ा सा लोड लेने के बाद ये जो नोट्स है ना वो अपने आप जो है ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद जो है यहाँ पर आपको एक डाउनलोड का बटन मिलेगा जिस पर आप क्लिक करके इस नोट्स को अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में डाउनलोड करके रख सकते हो। यहाँ पर क्लिक करके डायरेक्ट आप इस नोट्स को जो है प्रिंट कर सकते हो। यहाँ पर क्लिक करके डायरेक्ट आप इन नोट्स को जो है ड्राइव पर सेव कर सकते हो। इस नोट्स में जो है सत्ताईस पेज हैं जिसमें हम लोग पहले वाले पेज पर हैं। तो इस तरीके से आप जो है कंप्यूटर के नोट्स भी डाउनलोड वगैरह कर सकते हो। और इस टैब को बंद करना है तो यहाँ से बंद कर दीजिए, हम पिछले वाले टैब पर आ जाएंगे। और इससे पीछे जाना है तो ये वाला बटन आपका काम करेगा, इस पर क्लिक करिए, पीछे हम लोग आ जाएंगे। इसी तरीके से आप इसके आगे और भी चीज़ें लिख लिख सकते हो। जैसे यहाँ पर सजेशन आपको दिया गया है कि जो कंप्यूटर के नोट्स आपको चाहिए, क्या एसएससी के लिए चाहिए या फिर जो है एडीसी एग्ज़ाम के लिए चाहिए, डीसी एग्ज़ाम के लिए चाहिए, ओ लेवल ट्रिपल सी के लिए चाहिए, वो सारी चीज़ें आप जैसे मान लीजिए आपको ट्रिपल सी के लिए चाहिए तो आप ट्रिपल सी यहाँ पर टाइप कर दीजिए। हमने क्या टाइप किया, computer notes Hindi PDF triple C. या फिर आप नीचे देखोगे गूगल आपको सजेस्ट कर रहा है कि आप इस तरीके से सर्च कर सकते हो computer notes in Hindi PDF for triple C. आप इस पर भी क्लिक कर दोगे तो वही चीज़ें सर्च होकर के आ जाएंगी। अब यहाँ पर जो है वो वेबसाइट खुलेंगी जो ट्रिपल सी के नोट्स प्रोवाइड करती हैं, तो आप इन पर क्लिक करके इनको ओपन करके पीडीएफ को जो है डाउनलोड भी कर सकते हो ट्रिपल सी के, या फिर इन पे जो भी जानकारियाँ दी गई हैं आप आराम से उन जानकारियों को पढ़ सकते हो। तो इस तरीके से आप जो है कंप्यूटर के नोट्स वगैरह सर्च कर सकते हो। वहीं अगर आप जो है किसी कक्षा में पढ़ाई कर रहे हो, जैसे दसवीं, नौवीं में, आठवीं में या फिर बारहवीं में, और उनके जो है नोट्स वगैरह सर्च करना चाहते हो तो वो भी चीज़ें आप यहाँ पर सर्च कर सकते हो। जैसे मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ सर्च करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ न्यूटन कौन था, ठीक है। एंटर की को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये सर्च होकर के हमारे सामने रिजल्ट देगा कि ये न्यूटन कौन था। बहुत सारी वेबसाइट जो है ये रिजल्ट हमको प्रोवाइड करेंगी। आप उन वेबसाइट में से किसी भी वेबसाइट पर से जा करके इन जानकारियों को कलेक्ट कर सकते हो। तो देखिए जो सबसे पहली वेबसाइट ने जो है हमें सर्च रिजल्ट में दिया है वो है विकीपीडिया की वेबसाइट। यहाँ पर जो है इन्होंने बता दिया है कि न्यूटन कौन था और इसके बाद जो है और भी नीचे सारे वीडियो बताए गए हैं और इसके बाद और भी जो है बहुत सारी वेबसाइट ने जो है न्यूटन के बारे में जानकारी दी है। इसी तरीके से अगर आप जो है किसी और चीज़ के बारे में जानकारी चाहते हो तो वो भी आप जो है सर्च कर सकते हो। जैसे कि मान लीजिए आपको कहानियाँ चाहिए तो आप यहाँ पर जो है कहानियाँ टाइप कर दीजिए। कहानियाँ जैसे ही आप टाइप करोगे तो गूगल आपको सजेस्ट करेगा कि आप जो है कहानियाँ इन हिंदी, यानी हिंदी में कहानियाँ चाहते हैं कि अच्छी अच्छी कहानियाँ चाहते हैं, कहानियाँ दिखाएं भी किसी ने सर्च किया है वो भी आपको गूगल बता रहा है, कार्टून की कहानियाँ चाहते हैं या बच्चों की कहानियाँ चाहते हैं, तो आपको जो भी पसंद है आप इसमें से क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर जो है मैं कहानियाँ इन हिंदी पर क्लिक कर देता हूँ। तो अब हमें जो है गूगल कहानियाँ तो देगा जो कि हिंदी में होंगी वही देगा। इस तरीके से आप गूगल से कहानियाँ भी मंगा सकते हो। अब यहाँ पर देखोगे काफ़ी सारी वेबसाइट जो है आपको कहानियाँ दे रही हैं। तो इन वेबसाइट को अगर आप एक एक करके ओपन करोगे, जैसे कि मैं जो है इस वेबसाइट को ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। इस वेबसाइट पर हम लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए काफ़ी सारी इस वेबसाइट पर कहानियाँ दी गई हैं। आप इन कहानियों को आराम से जो है पढ़ सकते हो। लेकिन अगर मुझे कि कोई दूसरी वेबसाइट को ओपन करना हो तो हम फिर से पीछे चलेंगे यहाँ से और फिर से कोई दूसरी वेबसाइट को ओपन करेंगे। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ को समझना होगा कि आप इस टैब में इसी को रहने दीजिए, दूसरे टैब में जो है इन वेबसाइट को ओपन कर सकते हो। कैसे? आप जो है राइट क्लिक करिए, यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलेगा open link in new tab, आप इस पर क्लिक कर दीजिए, एक नए टैब में जो है ये लिंक ओपन होगा, यानी ये वाली वेबसाइट एक नए टैब में ओपन होगी। इसी तरीके से ये जो पहली वाली वेबसाइट है इसको आप नए टैब में ओपन कर लीजिए। देखिए दो टैब यहाँ पर खुल गए हैं अलग से। इसी तरीके से कोई और वेबसाइट को अगर आप ओपन करना चाहते हो तो राइट क्लिक करके तीसरा टैब इस तरीके से खोल लीजिए। तो देखिए हर एक टैब में जो है अलग अलग वेबसाइट खुल गई हैं और इन वेबसाइट पर अलग अलग कहानियां हैं, देख सकते हो आप, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप जो है एक से ज़्यादा वेबसाइट को एक्सेस करना चाहते हो, यूज़ करना चाहते हो तो आप यूज़ कर सकते हो इस तरीके से, ठीक है। ये जो चीज़ें मैंने बताई है या पीछे जितनी भी जानकारियाँ मैंने बताई है उन पर भी यूज़ कर सकते हो। इससे ये फ़ायदा होता है कि आप अलग अलग वेबसाइट पर क्या क्या जानकारियाँ दी गई हैं उनको अलग अलग एक ही मतलब विंडो के अंदर अलग अलग टैब को ओपन करके उनको जो है देख सकते हो कि किस वेबसाइट में अच्छी जानकारी है, किस वेबसाइट में थोड़ी सी बेकार है या फिर उससे भी ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। अब मान लीजिए Internet पर आप जो है कोई भी चीज़ को सर्च करते हो तो अगर आपके सामने जो है पीडीएफ वगैरह मिल जाता है तो डाउनलोड कैसे करना है वो तो मैंने आपको बता दिया है। लेकिन मान लीजिए पीडीएफ नहीं मिलता है, कोई जानकारी आपको पसंद आ जाती है और आप उसे अपने कंप्यूटर में सेव करके रखना चाहते हैं तो कैसे रखेंगे उसके बारे में भी चलिए जानते हैं। तो मान लीजिए ये हमारे पास जो है कहानी है, इस कहानी को जो है मैं सेव करके अपने कंप्यूटर में रखना चाहता हूँ या फिर कोई दूसरी कहानी ले लेते हैं। यहाँ से जो है हिंदी नाटक पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर जो है ये भारतेंदु हरिश्चंद्र वाला कर लेते हैं, ठीक है। ये देखिए ये कहानी है, नीचे की साइड में आप देख सकते हो पहला अंक दूसरा अंक दिया है। इस कहानी में से कुछ चीज़ें मुझे पसंद आ गई है और मुझे जो है उनको अपने कंप्यूटर में सेव करना है। तो बस वही कॉपी पेस्ट वाला काम करना है जिस तरीके से हम लोग ms word या फिर Excel वगैरह हम करते हैं। जहाँ से चीज़ें आपको पसंद आ गई है वहाँ से नीचे तक इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है। माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके सेलेक्ट करिए, राइट क्लिक करके यहाँ पर कॉपी कर लीजिए या फिर यहाँ पर शॉर्टकट भी बताया गया है, कंट्रोल सी से कॉपी हो जाएगा। यहाँ से हमने इसे कॉपी कर लिया। किसी भी वेबसाइट से आप ये काम कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद जो है आपको चालू करना है ms word, ठीक है। ms word चालू करने के बाद अब इसके अंदर आपको पेस्ट कर देना है। कंट्रोल we से भी पेस्ट होता है या राइट क्लिक करके पेस्ट पर क्लिक कर दीजिए। तो देखिए जो भी आपने Internet से जानकारी को कॉपी किया था वो आपके ms word में आकर के पेस्ट हो चुका है। अब इसे सेव करना आपको पता है, यहाँ पर क्लिक करिए, यहाँ पर सेव पर क्लिक करके जिस भी लोकेशन पर आप इसे सेव करना चाहते हो आराम से सेव पर क्लिक कर दीजिए, सेव हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल हम इसे सेव नहीं करते हैं। तो इस तरीके से आप जो है Internet से कोई भी जानकारी को कॉपी करके ms word में पेस्ट करके उसको सेव कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों Internet पे बहुत सारी चीज़ों को आप सर्च कर सकते हो। अगर मैं एक एक करके सारी चीज़ों को बताने लगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। लेकिन जो तरीका मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से आपको सर्च करना है, वो तरीका अगर आपने सीख लिया होगा तो आप Internet से कोई भी जानकारी को आराम से सर्च कर सकते हो। बस आपके दिमाग में जो भी क्वेश्चन चल रहा है उसको आप सीधा सीधा टाइप कर दीजिए। वो टाइप करते ही सर्च करने के बाद आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। फिलहाल एक बात और मैं आप सभी से कहना चाहूँगा कि अगर आपको सर्च करने में दिक्कत आती है, जिन जिन टॉपिक पर दिक्कत आती है, आप वो टॉपिक हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं हो सके अगर टॉपिक ज़्यादा रहा तो वीडियो बना करके उन्हीं उन्हीं टॉपिक को कैसे सर्च करना है वो आपको डिटेल में समझा दूंगा। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।